तो दोस्तों, आज हम आपके लिए बिना प्याज लहसुन की होटल से भी ज़्यादा टेस्टी वेज कोरमे की रेसिपी शेयर करेंगे और प्याज की जगह आज हम एक ऐसा इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे जो प्याज की कमी को पूरा करेगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग रेसिपी है जो आपने पहले कभी नहीं देखी है, तो इसे ट्राई कीजिएगा और आप हमें कहाँ से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं।
सबसे पहले पैन में हमें लेना है तेल, क्योंकि अभी हमें सारे सब्जियों को बिना काटे फ्राई करना है। जी हाँ, आज का जो शाही वेज कोरमा है ना दोस्तों, वो बहुत ही शानदार बनेगा, वो भी बिना प्याज लहसुन के बनेगा। तो सबसे पहले हमें छोटा गाजर, चार से पाँच बड़े फूल फूल गोभी के, आधी लाल शिमला मिर्च और आधी से थोड़ी ज़्यादा हरी शिमला मिर्च और 60 ग्राम Paneer डालकर इसे फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, सारी सब्जियां मैंने तेल में ऐसे ही डाल दी हैं ताकि जब ये टुकड़े होते हैं ना दोस्तों, इन्हें फ्राई करने में और निकालने में काफ़ी परेशानी होती है, तो हमें ऐसे ही फ्राई कर लेना है। और जैसे ये थोड़ा फ्राई होगा ना, हम इसमें हरे मटर और Sweet corn डालकर भी फ्राई करेंगे। ये थोड़े जल्दी फ्राई हो जाते हैं तो हमें इसे बाद में डालना है। और जैसे जैसे सब्जियां फ्राई होंगी ना, हमें इसे निकाल लेना है। तो दोस्तों, शाही कोरमा या फिर वेज कोरमे की जो ग्रेवी होती है ना, वो प्याज से बनती है, लेकिन आज हम बिना प्याज इस्तेमाल किए एक ऐसी खास चीज़ डालेंगे जिससे ये जो कोरमा है ना, हमारे होटल से भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। तो सब्जियां फ्राई कर ली है और Paneer भी फ्राई हो चुका है। इसे हमें पानी में डालकर रखना है ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब दोस्तों, प्याज की जगह मैंने लिया है पत्ता गोभी। जी हाँ दोस्तों, देख के हैरान मत होइए, ये जो पत्ता गोभी है ना, इसमें प्याज का ही काम करेगी और इतनी ज़बरदस्त क्रीमी यह हमारी कोरमे की ग्रेवी बनेगी। अभी आप देखिएगा, ये टिप्स आपको किसी ने शेयर नहीं की होगी। और ये जो पत्ता गोभी है ना, बिल्कुल प्याज का ही काम करता है। तो जैसे ही ये पत्ता गोभी थोड़ी फ्राई हो जाएगी, हमें इसमें डालना है काजू। तो दोस्तों, पत्ता गोभी को हमें अच्छे तेल में ही फ्राई करना है ताकि ये बिल्कुल प्याज जैसे गोल्डन ब्राउन हो और अच्छी क्रिस्पी हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, सारी चीज़ें फ्राई हो चुकी हैं और अब हम इसे निकाल लेंगे। दोस्तों, इसका जो टेक्सचर और जो क्रंच है ना, बिल्कुल बिल्कुल प्याज जैसा ही आएगा। अभी मैं आपको बताऊंगी और दिखाऊंगी भी। तो जैसे हम प्याज को क्रश करके डालते हैं ना, वैसे ही इस पत्ता गोभी को भी क्रश करना है। और ये देखिए दोस्तों, इसकी आवाज़ सुनिए, बिल्कुल ये फ्राई किए हुए प्याज जैसे ही हुई है। और जो लोग प्याज नहीं खाते हैं, जिन्हें बिना प्याज की ग्रेवी बनाना है ना, वो इस तरीके से पत्ता गोभी का इस्तेमाल करके बेहतरीन बेहतरीन रिच ग्रेवी बना सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन थर्ड कप दही और एक टुकड़ा अदरक का, जिसके मैंने छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं।
और इसे हमें पीस लेना है। जैसे ही हम इसे पीसेंगे ना तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि इसमें हमने फ्राई करके पत्ता गोभी डालकर इसका पेस्ट बनाया है। ऐसा लगेगा कि हमने फ्राई ऑनियन की ही पेस्ट बनाई है जो कोरमे के लिए बनती है। तो अब दोस्तों हमें लेना है फिर से एक पैन या पतीला, इसमें तेल और Butter डालना है। साथ ही इसमें एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, तीन हरी इलायची, तीन लौंग और आधा चम्मच जीरा डालकर पहले इन मसालों को भून लेना है। जैसे ये भून जाएंगे हमें इसमें एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डालना है और इसे भी अच्छे से भून लेना है। जैसे ये भून जाएंगे ना हम इसमें डालेंगे सारे सूखे मसाले। तो मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर डाला है और इसे हमें तेल में अच्छे से भून लेना है। बस ध्यान यही रखना है कि मसाले जले नहीं और इसकी भुनाई अच्छे से हो, इसके लिए थोड़ा पानी डालेंगे और इसे पकने देंगे। ऐसे पकाने से मिर्च और मसालों का कलर बहुत ही अच्छा आता है, साथ ही इनकी भुनाई अच्छी से होती है और मसाले काफ़ी अच्छे से फूल जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा Oil सेपरेट हो चुका है, मतलब मसाले भून चुके हैं। अब दो टमाटर पीस कर डालना है और इसे भी अच्छे से भूनना है। तो दोस्तों ये जो veg korma है होटल वाले कोरमे को भी पीछे छोड़ देगा, इतना ज़बरदस्त और रिच बनता है। तो टमाटर भी अच्छे से भून चुके हैं दोस्तों। अब इसमें हम ये पेस्ट डालेंगे जो हमने अभी बनाई है और ये पेस्ट देखकर कोई कह ही नहीं सकता कि ये प्याज की पेस्ट नहीं है। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे भी हमें मिक्स करना है। इस पेस्ट की वजह से ये ग्रेवी काफ़ी रिच और क्रीमी बनती है। और अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसमें डालेंगे हम तीन हरी मिर्च बीच से कट करके, थोड़ी सी Kasuri methi और हरा धनिया, और इसे फिर से हमें अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए दोस्तों कितनी गज़ब की, कितनी रिच ये हमारी ग्रेवी बन रही है। तो क्या आपने आज से पहले ये टिप देखी है बिना प्याज वाली? मतलब प्याज के बिना अगर आपकी सब्ज़ी नहीं बनती है तो आप किस तरीके से पत्ता गोभी का इस्तेमाल करके काफ़ी शानदार सब्ज़ी बना सकते हैं। तो हमारी ग्रेवी बहुत ज़बरदस्त तरीके से भून चुकी है। अब इसमें जो सब्जियां हमने फ्राई की थी ना उसे काट कर डालना है, लेकिन Paneer अभी नहीं डालना है। Paneer हम लास्ट में डालेंगे, लेकिन जो सब्जियां हमने फ्राई की थी उसे डालकर इसमें डालेंगे फ्रेश Cream. Cream डालने से सब्जी में काफ़ी रिच फ्लेवर आता है और ये होटल जैसा टेस्ट देती है। अब स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालना है। साथ ही इसमें पानी डालकर इसे मिक्स करना है, क्योंकि सब्जियां अभी पूरी तरीके से नहीं पकी है। फ्राई करते वक्त ये लगभग 60 टू 70% कुक हुई थी, लेकिन इसे पूरा पकाने के लिए हमें पानी डालना है।
और पानी डालकर इसे ढककर सात से आठ मिनट के लिए हम धीमी आंच पर छोड़ देंगे ताकि सब्ज़ी अच्छे से पक जाए और जो सारा ग्रेवी का टेस्ट है वो सब्ज़ी में आ जाए। अब दोस्तों आप देख सकते हैं ग्रेवी कितनी ज़बरदस्त लग रही है। आप होटल और ढाबे का खाना भूल जाएंगे जब घर पर इस तरीके से बिना प्याज लहसुन की ये सब्ज़ी बनाएंगे। अब दोस्तों जो हमारी सब्जियां हैं वो काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। अब आपको लास्ट में इसमें डालना है Paneer. तो Paneer को पानी में से निकाल कर इसके टुकड़े कर लेना है और साथ ही बड़े टुकड़े करके टमाटर भी डालना है। टमाटर डालने से इसमें बहुत अच्छा टैंगी टेस्ट आता है और खाने में काफ़ी ये मज़ेदार लगते हैं। तो लास्ट में टमाटर के टुकड़े डालना ना भूलिए। अब दोस्तों पाँच मिनट के लिए हमने ऐसे ही पका लिया है। अब ऊपर से हरा धनिया डालें, गैस की फ्लेम बंद करके इसे सर्व कीजिए। ये देखिए दोस्तों कितनी शानदार और कितनी आसानी से हमने ये होटल से भी ज़्यादा अच्छी सब्ज़ी घर पर बना ली है। ऊपर से आप Cream और हरे धनिए से गार्निश कीजिए और गर्मा-गर्म रोटी, चपाती, पराठे, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं। काफ़ी मज़ेदार लगती है। तो आज की आपको ये बिना प्याज लहसुन की रेसिपी कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।